अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। एक और नए ब्लॉग में आप लोगों को खुशामदीद। आज मैंने एक तेल बनाया है जो मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। ये तेल मैं पहले भी बना चुकी थी, अब मैंने दूसरी बार बनाया है क्योंकि ये तेल ने मतलब मुझे बहुत ही फ़ायदा पहुँचाया है, इसीलिए इस तेल को मैं आप लोगों के साथ में भी बनाया है। तो कैसे बनाया है वो आप लोगों के साथ में भी मैं शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले तेल बनाने के लिए हमें चाहिए प्याज। अच्छा ये इस तेल से मालिश करने पे मुझे और आलिया दोनों को ही बहुत फ़ायदा हुआ है तो इसीलिए जब तक मैं कोई भी चीज़ अपने ऊपर इस्तेमाल नहीं कर लेती, मैं आप लोगों के साथ में नहीं, आप लोगों के सामने नहीं लाती हूँ तो इसलिए मुझे लगा कि हाँ ये काफ़ी फ़ायदेमंद है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ। तो ये मैंने प्याज दो लिए थे, इसे मैंने काट लिया है और काटने के बाद में इसको मैं डाल दूँगी एक मिक्सी के जार में। तो प्याज हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, इसमें सल्फ़र होता है और ये बालों का झड़ना कम करता है और बाल जो हैं, नए बालों को उगाने में भी ये मदद करता है। इसे जो है हम बाल, इसका रस जो है हम बालों की जड़ों में लगाते हैं, लंबाई पे नहीं लगाते हैं। अच्छा इसके बाद में मैं इसमें डालूँगी अदरक और लहसुन। अब ये आप लोग सोचते होंगे ये मैं क्या कोई चिकन वगैरह बना रही हूँ तो कुछ नहीं। मैं जो है ये तेल ही बना रही हूँ। तो ये जो लहसुन है, इसमें विटामिन बी और सी होता है, मैगनीज़ होता है और ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। और ये कहते हैं कि ये गंजे सर से भी बाल उगा देता है, डैंड्रफ को कम करता है, बालों को सफ़ेद होने से बचाता है और अदरक भी जो है वो हमारे बालों को के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, वो मैं आगे बताऊँगी। इसके बाद में हम इसमें डालेंगे करी पत्ता। करी पत्ता तो आप सब लोगों को पता है कि हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और इसको कई तरीके से लगा सकते हैं। तो ये बालों को लंबा, घना, मज़बूत और चमकदार बनाता है। यहाँ पे मैंने इसको पीस लिया है। अच्छे से पीसने के बाद पानी इसमें मैंने बिल्कुल भी नहीं डाला है और अगर आपको लगे तो आप इसमें थोड़ा सा तेल डाल दीजिएगा, एक दो चम्मच, लेकिन इसमें पानी बिल्कुल भी इस्तेमाल मत कीजिएगा। और मैं अदरक की बात कर रही थी तो आ, मैं बताती हूँ अभी, उससे पहले एक और चीज़ देख लीजिए, ये है मेथी दाना। तो मेथी दाना जो है वो भी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसमें फॉलिक एसिड होता है, विटामिन ए होता है, सी और के होता है, पोटेशियम, आयरन, इसमें सब कुछ होता है जो हमारे बालों को बढ़ाने का काम करता है, बालों का झड़ना भी रोकता है, बालों को चमकदार और मज़बूत बनाता है और इससे डैंड्रफ भी दूर होती है। इसे मैंने महीन सा ऐसी दरदरा सा पीस लिया था और पीसने के बाद में इसको भी मैं तेल में डाल दूँगी, जो तेल हम बनाएँगे। तो अब ले लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई आप चाहें तो लोहे की लीजिए, मेरे पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो इसलिए मैं इसे, ये थोड़ा भारी कढ़ाई है तो मैं इसलिए इसमें बना रही हूँ। और अब इसमें मैं दो तरीके के तेल इस्तेमाल करूँगी। आपको जो सूट करता हो आप प्लीज़ वही तेल इस्तेमाल कीजिएगा। मैं यहाँ पे ये घर का सरसों का तेल है तो मैं ये कम से कम जितना मतलब आपको बनाना है तेल आप उसी हिसाब से बनाइएगा। पहले आप थोड़ा बना के देखिएगा, अगर आपको लगे कि ये फ़ायदा कर रहा है तभी आप आगे बनाइएगा। तो मैंने इसमें सरसों का तेल डाला और एक डब्बा मैंने इसमें नारियल का तेल का डाल दिया, क्योंकि नारियल का तेल हमारे बालों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। बहुत ही हमारे बालों को आ, मतलब एक ग्रोथ बालों की जो है वो अच्छी बनाता है ये। और जो सरसों का घर का तेल होता है वो तो फिर क्या ही कहने, वो तो बालों को हमेशा से ही मजबूती देता है। आप बचपन से अगर लगा रही हैं तो आपको फ़र्क पता होगा, मैं तो इसे बचपन से लगा रही हूँ सरसों के तेल को, वो भी घर का तेल। तो अब मैं इसमें ये मेथी जो पिसी हुई है वो डाल दे रही हूँ और उसके बाद में इसमें मैं इसे थोड़ा सा चलाएँगे और चलाने के बाद में जो हमने अपना मसाला तैयार किया है, जो भी कह लीजिए आप प्याज वाला, वो मैं इसमें डाल दूँगी। मैं बात कर रही थी अदरक की कि अदरक जो है वो हमारे बालों के लिए कैसे काम करता है। तो अदरक में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बालों में डैंड्रफ हो जाती है ना, उससे बाल झड़ने लगते हैं और बढ़ते भी नहीं हैं। तो ये बालों के झड़ने को रोकता है, डैंड्रफ को कम करता है। और जो डैंड्रफ की वजह से हमारे सर में खुजली होने लगती है ना बहुत ज़्यादा, तो ये उस खुजली को भी कम करता है, क्योंकि डैंड्रफ कम होती है तो खुजली कम होती है। तो जो उम्र से पहले हमारे बाल सफ़ेद होने लगते हैं ना, अगर हो गए हैं तब तो अलग बात है, लेकिन अगर आप शुरू से इस तेल को लगा रही हैं तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। मैंने तो आलिया के अभी से लगाना शुरू कर दिया है। ये बालों का में जो है ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है और सफ़ेद बालों को कम करता है। धीरे धीरे आप अगर इस तेल के आदी हो जाएंगे तो यकीनन ये आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट देगा आगे चल के। लेकिन एक दो बार में नहीं, आप इसको कंटिन्यू लगाती रहिए, हफ्ते में कम से कम दो बार तो आप इस तेल को लगाइए। तो यहाँ मैंने अपना मसाला जो है वो इसमें सारा का सारा डाल दिया है। इस मसाले को हमें आ, मसाले को या ये जो भी प्याज है, लहसुन और जो भी चीज़ें हमने करी पत्ता वगैरह इसमें डाला है तो उसको हमें जलाना नहीं है। इसे धीमी आंच पे आप रखे रहने दीजिए। ये 10 से 15 मिनट बाद अपने आप ही इस तरीके का हो जाएगा। जब ये हल्का सा लगे आपको कि ये भुन चुका है बिल्कुल, तो आप, हालांकि इसमें से आ स्मेल मसाले की ही रही है, जैसे हम कुछ पकाते हैं तो उसकी स्मेल आती है ज़ाहिर है, लेकिन इसमें करी पत्ती की खुशबू भी आ रही है, नारियल के तेल की भी आ रही है और जो मसाले हैं उसकी भी आ रही है। तो इस टाइम पे अब हम गैस बंद कर दे रहे हैं क्योंकि मुझे लग रहा है ये तेल हो गया है, क्योंकि हमें बहुत जलाना नहीं है। और अब इसको हम कर लेते हैं ठंडा और ठंडा करने के बाद में हम इसे एक छानी से इसे बिल्कुल भी मत छानिएगा, क्योंकि अगर छानी से छानेंगे तो जो प्याज और लहसुन और अदरक और करी पत्ता जो पीस के डाला था वो सारा का सारा इसमें आ जाएगा। इसे आप एक कॉटन के कपड़े से छानिएगा जिससे कि सिर्फ तेल ही तेल नीचे निकले। तो मैं यहाँ पे, ये मेरे पास प्लास्टिक का डब्बा है, मैं उसके ऊपर रख देती हूँ ये कॉटन का कपड़ा। और कॉटन का कपड़ा रखने के बाद में मैं इसमें ये सारा तेल छान लूँगी। ये तेल जो है वो आ, मैं आपको क्या बताऊँ, ये बहुत ही बहुत ही ज़्यादा, मतलब मुझे तो बहुत सूट किया और मुझे उम्मीद है ये सभी के बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा जो है वो इफ़ेक्टिव होगा। आप प्लीज़ इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तेल को और फिर मुझे बताइएगा। लेकिन आप कम से कम इसे जो है सर धोने के दो घंटा पहले तो लगाइएगा, और अगर रात में लगा रहे हैं तो तो फिर बहुत ही अच्छी बात है कि आप पूरी रात ये तेल आपके सर में लगा रहेगा। और थोड़ा बहुत मत लगाइएगा तेल, अच्छा खासा कम से कम खूब अच्छे से हाथों से मालिश कीजिएगा। ये इस तेल को लगाने के बाद में बहुत अच्छे नाखूनों से मत कीजिएगा, सिर्फ जो हाथ की उंगलियां होती हैं उनसे आप इसमें अच्छे से अपने सर में मालिश कीजिएगा, ताकि आपको भी थोड़ा सा सुकून मिले, बालों को भी आराम मिले और जो ब्लड सर्कुलेशन है आपका सर का वो तेज़ हो। तो यकीनन आपके बालों में ये बहुत अच्छा रिज़ल्ट लेके आएगा, मुझे पूरी उम्मीद है, क्योंकि इसमें जो भी चीज़ें डली हैं वो सारी हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा मजबूती देती हैं हमारे बालों को। आप यकीन कीजिए और एक बार इस तेल को बना के देखिए। लेकिन पहले मैं जब मैंने कहा कि थोड़ा ही बना के देखिएगा, हो सकता है आप लोगों को नहीं पसंद आए। और अगर इसमें से मसाले की स्मेल आती हो, वैसे तो नहीं आएगी, और अगर आपको लग रहा है तो आप कोई भी खुशबू वाला जो एसेंशियल ऑयल होता है खुशबू के लिए, वो आप इसमें दो तीन बूंदें डाल सकते हैं, उससे इसमें अच्छी खुशबू भी आ जाएगी। लेकिन मुझे नहीं लगता उसकी ज़रूरत है। तो बस यहाँ पे ये तेल मैंने छान लिया है और एकदम बढ़िया सा तैयार हो गया है। अच्छा, इसमें आप देखिए बिल्कुल भी प्याज या कोई भी चीज़ ऊपर नहीं आई है। वो इसलिए क्योंकि मैंने इसे कपड़े से छाना है और सबका सब ये ऊपर ही रह गया है। तो ये तेल मेरा बन के तैयार हो गया। इसका रंग बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है, वो इसलिए क्योंकि हमने इसे जलाया नहीं है, और हरा इसलिए लग रहा है क्योंकि इसमें करी पत्ता पड़ा हुआ है। तो सारी चीज़ें जब मिक्स हो के हमारे बालों में जाएंगी तो वो इंशाअल्लाह बहुत कमाल करेंगी। तो प्लीज़ इसको ज़रूर बनाइए, क्योंकि ये मेरी ख़ुद की, ख़ुद पे ट्राई किया हुआ है, तभी मैं आप लोगों से कह रही हूँ। और थोड़ा सा हिम्मत से काम लीजिएगा क्योंकि कोई जादू नहीं है इसमें जो ये बहुत जल्दी जो है वो काम करने लगेगा, थोड़ा सा टाइम तो लेगा। तो यहाँ पे मैंने आलिया की तेल लगाने जा रही थी तो मैंने इसमें क्योंकि नारियल का तेल मिलाया और सर्दियाँ हैं तो इसे मैंने पहले हल्का सा गुनगुना कर लिया और गुनगुना करने के बाद में आलिया के सर पे मैं इससे मालिश कर रही हूँ। क्योंकि आलिया के बाल वैसे तो बहुत अच्छे हैं लेकिन थोड़े से हल्के हैं तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना अभी से मैं उसके सर को इसी तेल से मालिश करूँ ताकि अच्छे रहें उसके बाल। हालाँकि उसके बाल बहुत सिल्की और बिल्कुल सीधे बाल हैं तो कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं, बस थोड़े हल्के बाल हैं उसके, इसीलिए मैं उसके ये प्याज वाला तेल लगा रही हूँ। और प्याज हमारे बालों के लिए, प्याज हो गया, लहसुन, अदरक, करी पत्ता, मेथी दाना बहुत अच्छा है। तो प्लीज़ इसे ट्राई कीजिएगा। अब मैं अपने ब्लॉग को ख़त्म करती हूँ। अल्लाह हाफिज़।